जय श्री राम। राम रक्षा स्तोत्र। राम जी की कृपा जिस पे हो जाए, समझो उसकी सभी बाधाएं दूर, और उनसे अच्छा रक्षा करने वाला तो कोई मिल ही नहीं सकता है। अगर आपके ऊपर अलग अलग बाधाएं आती है, धन धान्य की समस्या है, घर में कलह है, या तंत्र बाधा है, या किसी का कुछ किया कराया है, तो राम रक्षा स्तोत्र से अच्छा कुछ नहीं है। आप श्री राम मंदिर में जा कर के पूजन करें और राम रक्षा स्तोत्र का पाठ आरंभ करें, या फिर आप श्री हनुमान जी की रक्षा के सानिध्य में जाए और वहाँ से भी आरंभ कर सकते हैं। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ वैसे तो प्रातः काल अर्ली मॉर्निंग किया जाता है। स्नान करने के पश्चात पूजन करने के बाद अगर आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करते हैं तो आपके घर में या आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी, अकाले मृत्यु नहीं आती है, शारीरिक कष्ट नहीं होगा, बीमारियां दूर होंगी और हर तरह की बाधाओं को दूर करता है राम रक्षा स्तोत्र। साथ ही साथ ओम श्री राम रामाय नमः का भी पाठ करें और अगर राम जी के साथ हनुमान जी का सानिध्य हो जाए तो क्या अति उत्तम है। राम रक्षा स्तोत्र के साथ हनुमान चालीसा और ओम श्री हनुमते नमः का मंत्र का जाप भी किया जा सकता है। अगर समय सामने घी का दीपक जलता रहे तो यह बहुत ही अच्छा रहता है। निश्चित समय में अगर आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करते हैं तो विशेष लाभ मिलता है। जैसे कि अगर आपके घर में कोई विशेष समस्या है, किसी भी समस्या के निवारण हेतु अगर आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहते हैं तो आप अनुष्ठान भी कर सकते हैं। उसमें आप एक हज़ार एक, ग्यारह हज़ार एक या फिर इक्कीस हज़ार एक स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। अवधि आप निश्चित करके डिसाइड करें, लेकिन जो भी अवधि आपने संकल्प में लिया उसे आप पूर्ण करें, इससे आपकी रक्षा होती है। राम रक्षा स्तोत्र को आप किसी पेपर पे, सादे पन्ने पे लिख करके और कम से कम 21 बार, इक्यावन बार या 101 बार राम रक्षा स्तोत्र पाठ करके उसको अभिमंत्रित करके उसमें शक्ति डाल के आप किसी व्यक्ति को भी पहना सकते हैं। इससे भी उसकी रक्षा श्री राम जी से होती है। लेकिन अगर आप राम रक्षा स्तोत्र का फ़ायदा लेना चाहते हैं तो बहुत ही इम्पोर्टेंट नियम है कि कोई गलत कर्म ना करे। उसको धारण करने के बाद आप केवल सत्य का साथ देंगे, क्योंकि प्रभु श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, वे केवल सत्य का ही साथ देते हैं। जय श्री राम।